नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। संस्कृति आईएएस के सरकारी योजना एवं कार्यक्रम सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आज हम अपने इस सीरीज के अंतर्गत जिस योजना की चर्चा करने वाले हैं वो योजना है न्यू इंडिया साक्षरता कार्यक्रम, यानी कि NILP। इस योजना के बारे में हम देखेंगे कि आखिर ये योजना इस समय चर्चा में क्यों है। इसके साथ हम बात करेंगे कि आखिर किस लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए ये कार्यक्रम सरकार ने प्रारंभ किया है, इस योजना के उद्देश्य क्या है, इसके कौन से घटक हैं, आखिर इस योजना से किन्हें लाभ होगा, कैसे लाभ होगा, और इसके साथ अन्य जो इसके पहलू हैं उन पर भी संक्षिप्त रूप से बात करेंगे। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि आखिर ये जो योजना है न्यू इंडिया साक्षरता कार्यक्रम NILP, वो चर्चाओं में क्यों है। तो द हिंदू न्यूज़पेपर का एक आर्टिकल है, इसी के आधार पर इसका हम विश्लेषण करेंगे। ये आर्टिकल है education ministry defines literacy and full literacy. देखिए, इसमें ये कहा जा रहा है कि जो शिक्षा मंत्रालय है वो साक्षरता को और पूर्ण साक्षरता को परिभाषित किया है। इसके साथ ये कहा जा रहा है कि in a letter address to state school education secretary calls for striving to reach full literacy by year 2030। ये कहा जा रहा है कि जो शिक्षा सचिव हैं उनका या उनके द्वारा ये आह्वान किया गया है कि हम वर्ष 2030 तक पूर्ण जो साक्षरता है उसको प्राप्त कर लेंगे, ये बात कही गई है। तो इसके द्वारा क्या है कि ये भी हम देखेंगे कि आखिर ये पूरा मामला क्या है। तो इसमें सरकार के द्वारा ये भी कहना है कि जो वयस्क साक्षरता कार्यक्रम है उसको अब नए सिरे से सरकार बढ़ावा देगी। समग्र जो वयस्क शिक्षा कार्यक्रम है उस पर खास तौर पे गवर्नमेंट का ध्यान है। इस कारण से क्या है कि जब से ये मामला आया है, ये न्यूज़ आई है, तब से एक बार फिर से न्यू इंडिया साक्षरता जो कार्यक्रम है वो चर्चाओं में है। चलिए बात कर लेते हैं जो न्यू इंडिया साक्षरता कार्यक्रम है NILP। तो देखिए, सबसे पहली बात कि ये जो योजना है ये राज्य सरकार की योजना नहीं है, बल्कि किसकी है, ये केंद्र प्रायोजित योजना है, ये केंद्र सरकार की योजना है। जिसके वित्तीय परिव्यय की बात करें, यानी इस पर खर्च की बात करें, तो वित्तीय वर्ष 2022-23 से लेकर वित्तीय वर्ष 2026-27 के दौरान इस पर रेगुलेशन के लिए, इसके क्रियान्वयन पर जो खर्च के लिए जो लागत अलॉट किया गया है वो एक हज़ार सैंतीस दशमलव नौ जीरो करोड़ रुपया लागत इस पे निर्धारित किया गया है, इसके लिए अलॉट किया गया है। बात करें कि आखिर न्यू इंडिया साक्षरता कार्यक्रम का आखिर लक्ष्य क्या है, तो इसका जो लक्ष्य है वो सभी राज्यों और केंद्र शासित जो प्रदेश हैं भारत के, उनमें प्रत्येक वर्ष 15 वर्ष से अधिक आयु के 1 करोड़ शिक्षार्थियों को इसमें शामिल करने के उद्देश्य से ये कार्यक्रम प्रारंभ किया गया है। केंद्र सरकार की योजना है। दूसरी बात करें जो इसको क्या है कि दूसरे दूसरे नामों से भी जाना जाता है, जैसे उल्लास, नव भारत साक्षरता कार्यक्रम, NILP, new India साक्षरता कार्यक्रम। पहले ही हमने बताया कि ये केंद्र की एक प्रायोजित योजना है, शिक्षा मंत्रालय के द्वारा ये शुरू की गई है और यह राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुरूप संचालित होगी। इसके साथ वित्तीय वर्ष 2022-23 से लेकर 2026-27 तक पाँच वर्षों के दौरान इसके क्रियान्वयन के लिए क्या है कि एक कह सकते हैं कि इसे लॉन्च किया गया है, जिसमें 700 करोड़ रुपए केंद्र सरकार का हिस्सा होगा। इसके साथ तीन सौ सैंतीस दशमलव नौ जीरो जो करोड़ रुपए हैं ये राज्य का इसमें हिस्सा होगा। तो देखिए जो टोटल अमाउंट इसमें दिया गया है लगभग कितना था, तो एक हज़ार सैंतीस दशमलव नौ करोड़ है जो इसके 2022 से 23 जो वित्तीय वर्ष है और यहाँ से लेकर फिर 2026-27 का जो वित्तीय वर्ष है इसके बीच में इसके रेगुलेशन के लिए जो कुल जो इस पर कह सकते हैं वित्तीय जो परिव्यय है उसमें जो दो भाग किए गए हैं, केंद्र सरकार का जो इसमें आवंटन किया गया है वो क्या है कि 700 करोड़ है और राज्य सरकार का तीन सौ सैंतीस दशमलव नौ जीरो करोड़ है, तो दोनों का इसमें हिस्सा है। अब हम बात कर लेते हैं न्यू इंडिया साक्षरता कार्यक्रम की। आखिर इस कार्यक्रम का मूल उद्देश्य क्या है? तो अगर उद्देश्य की बात करें तो सभी पृष्ठभूमि के, किसी भी बैकग्राउंड का, अमीर है, गरीब है, पिछड़े क्षेत्र से है, अगड़े क्षेत्र से है, वो कहीं से संबंधित जो इसमें बात कही गई कि जो वयस्क है, खास तौर पे पंद्रह वर्ष यानी फिफ्टीन ईयर्स या उससे अधिक आयु के जो वयस्क हैं उनको सशक्त बनाने के लिए ये कार्यक्रम प्रारंभ किया गया है। दूसरी बात करें तो औपचारिक जो स्कूली शिक्षा है उससे जो वंचित कह सकते हैं कि जो बच्चे हैं, वयस्क हैं, उनके लिए संचालित है। मूल रूप से कहें कि जो अशिक्षित हैं ताकि उन्हें समाज में एकीकृत होने तथा राष्ट्र के विकास में योगदान देने में सहायता मिल सके। तो ये उद्देश्य था इस कार्यक्रम का। इसके साथ अगर बात करें तो न्यू इंडिया साक्षरता कार्यक्रम के आखिर कंपोनेंट कौन से हैं, घटक कौन से हैं? तो देखिए इस कार्यक्रम के मूल तौर पे पांच कंपोनेंट है, पांच घटक है। पहला जो है वो आधारभूत साक्षरता और संख्यात्मकता है, दूसरा है महत्वपूर्ण जीवन कौशल, तीसरा व्यावसायिक कौशल विकास है, चौथा बुनियादी शिक्षा और पांचवा पढ़ाई जारी करना। इसमें अगर बात करें कि जो पहला है जो कहा जा रहा है कि आधारभूत साक्षरता और इसमें कहा गया है कि संख्यात्मकता, ये दोनों ये शामिल किए गए हैं। दूसरी अगर बात करें जिस घटक की तो वो है महत्वपूर्ण जीवन कौशल, यानी इसमें कह सकते हैं कि विभिन्न साक्षरता, डिजिटल जो साक्षरता है, कानूनी जो साक्षरता है, स्वास्थ्य देखभाल और जागरूकता वाले जो देखभाल वाले जो शिक्षा के क्षेत्र हैं, परिवार जो कल्याण है, ऐसे जो विषय हैं उनको शामिल किया गया है। वहीं जो व्यावसायिक कौशल विकास की बात कही जा रही है, अगर हम व्यावसायिक कौशल की बात करें तो इसमें खास तौर पे कौशल विकास, नौ साक्षरों के लिए जो स्थानीय रोजगार है उसको शामिल किया गया है। इसके अलावा अगर बात करें कि जो बुनियादी शिक्षा की बात कही जा रही है, आधारभूत जो शिक्षा की बात की जा रही है, तो इसमें प्रारंभिक कक्षा, यानी इसमें अगर हम बात करें कि जो प्रारंभिक कक्षा है उसमें क्या है कि प्रारंभिक कक्षा में तीन स्तर पे इसमें शामिल किया गया है, क्लास थ्री से फाइव यानी कक्षा तीन से पाँच, उसके बाद कहा गया कि मध्यम कक्षा यानी क्लास सिक्स से लेकर एट, और उसके बाद तीसरा क्या है कि इसमें ये कहा गया कि माध्यमिक स्तर यानी कक्षा नौ से लेकर जो बारह के बच्चे हैं उन्हें क्या है कि इसमें शामिल किया गया है। खास तौर पे इसके समतुल्य जो भी बच्चे हैं उन्हें इस घटक के अंतर्गत शामिल किया गया है। इसके अलावा अगर बात करें सतत शिक्षा की, तो इसके अंतर्गत जो कला होता है, विज्ञान होता है, प्रौद्योगिकी है, संस्कृति है, खेल कूद है, मनोरंजन के साथ क्या है कि स्थानीय जो शिक्षणार्थी हैं उनके लिए रुचि वाले जो विषय हैं उन्हें भी शामिल किया गया है। इसके साथ क्या है कि समग्र वयस्क शिक्षा कार्यक्रम भी इस घटक के अंतर्गत शामिल किया गया है ताकि आगे वो पढ़ाई अपनी जारी रख सके। तो इस तरह से हमने देख लिया कि न्यू इंडिया साक्षरता कार्यक्रम के आखिर घटक कौन से हैं। अब बात कर लेते हैं न्यू इंडिया साक्षरता कार्यक्रम योजना के लाभ के संदर्भ में। तो देखिए, इस कार्यक्रम के तहत अगर हम बात करें तो राज्यों, संघ राज्य क्षेत्रों में सर्वेक्षणकर्ताओं के द्वारा मोबाइल ऐप पर घर घर जाकर सर्वेक्षण के माध्यम से उनकी पहचान की जाती है। इसके साथ जो अतिरिक्त या अशिक्षित जो व्यक्ति हैं वो भी मोबाइल ऐप के माध्यम से किसी भी स्थान से सीधे पंजीकरण कराकर इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। ये जो योजना है मुख्य रूप से शिक्षण एवं सीखने के लिए स्वयं सेवा पर आधारित एक कार्यक्रम है तथा स्वयं सेवक इस उद्देश्य के लिए मोबाइल ऐप के माध्यम से भी अपना पंजीकरण करा सकते हैं। इसके साथ ये जो योजना है ये प्रौद्योगिकी पर आधारित है, टेक्नोलॉजी पे आधारित है। जैसे आप देख रहे हैं कि मोबाइल पर आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, मोबाइल के माध्यम से इसका उपयोग कर सकते हैं। तो मुख्यतः क्या है कि ऑनलाइन माध्यम से इसे रेगुलेट किया जाता है। शिक्षण सामग्री और संसाधन जैसे एनसीईआरटी में दीक्षा प्लेटफॉर्म पर ये सारे उपलब्ध करा दिए गए हैं, इन्हें मोबाइल ऐप के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है। इसके अलावा जो एफ एल एन है इसके प्रसार के लिए टीवी, रेडियो, सामाजिक चेतना केंद्र आदि जैसे जो माध्यम है उनका भी उपयोग किया जा रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें थोड़ा सा साक्षरता की परिभाषा, क्योंकि पहली बार क्या है कि इसमें देखें तो शिक्षा मंत्रालय ने इसे डिफाइन किया है। तो अगर शिक्षा मंत्रालय के अनुसार हम बात करें तो साक्षरता को पढ़ने, लिखने और समझने के साथ गणना करने की क्षमता के रूप में समझा जा सकता है। ये शिक्षा मंत्रालय ने इसे डिफाइन किया है। इसका मतलब क्या है कि डिजिटल और वित्तीय साक्षरता जैसे महत्वपूर्ण जो जीवन कौशल है उसके साथ साथ पहचान करना, समझना व्याख्या करना और सृजन करना इसमें शामिल है। इसके साथ जो फुल लिटरेसी की बात कही जा रही है, जिसको एजुकेशन मिनिस्टर ने डिफाइन किया है या एजुकेशन मिनिस्ट्री ने डिफाइन किया है कि आखिर जो पूर्ण साक्षरता है वो क्या है, क्योंकि फुल जो लिटरेसी है इसे भी शिक्षा मंत्रालय ने डिफाइन किया है। तो देखिए, अगर बात करें जो 100 परसेंट लिटरेसी है, यानी 100 प्रतिशत साक्षरता के समतुल्य जिसे माना जाएगा वही फुल लिटरेसी होगी। इसके कहने के पीछे आखिर तात्पर्य क्या है, तो किसी राज्य या जो यूटी है वहाँ पर पंचानवे प्रतिशत साक्षरता प्राप्त करना होगा, तभी हम कहेंगे कि वो पूर्ण साक्षर है, यानी वहाँ पर पूर्ण साक्षरता है। दूसरी अगर बात करें तो NILP के अंतर्गत कौन साक्षर माना जाएगा, तो देखिए इसके अंतर्गत एक गैर साक्षर व्यक्ति तभी साक्षर माना जा सकता है जब उसे आधारभूत साक्षरता एवं संख्यात्मक जो मूल्यांकन परीक्षा है यानी FLNAT, इसमें जब वो उत्तीर्ण होगा तभी उसे NILP क्या मान सकती है, साक्षर घोषित कर सकती है। अगर आंकड़ों की बात करें तो वर्ष 2023 में उनतालीस लाख चौरानवे हज़ार पाँच सौ तिरसठ जो वयस्क शिक्षार्थी हैं वो FLNAT परीक्षा में शामिल हुए, जिनमें से लगभग आप देख सकते हैं कि ये एक अमाउंट था, इतने शिक्षार्थियों को साक्षरता का प्रमाण पत्र NILP ने प्रदान किया। तो ये हमने देख लिया कि आखिर इसके अंतर्गत क्या बातें कही गई हैं। अब बात कर लेते हैं कि भारत में या भारत में जो साक्षरता है उसके संबंध में क्या है, महत्वपूर्ण चुनौतियां कौन सी हैं, कौन से चैलेंजेज हैं। तो देखिए, भारत में बड़ी संख्या में निरक्षर व्यक्ति हैं। खास तौर पे अगर जनगणना 2011 की ही बात करें तो 15 वर्ष और उससे अधिक आयु वर्ग में लगभग क्या है कि 25.76 करोड़ निरक्षर कह सकते हैं कि व्यक्ति अपने देश में आ, कह सकते हैं कि उपस्थित हैं। इसके साथ महिलाएं अधिक वंचित हैं। कुल निरक्षर जो व्यक्ति हैं उनमें से लगभग 9.08 करोड़ जो पुरुष हैं। इसके साथ क्या है कि 16.68 करोड़ महिलाएं। आप देख सकते हैं कि महिलाओं की संख्या पुरुषों की लगभग कह सकते हैं कि दूनी है। अशिक्षित जो व्यक्ति हैं उनको जीवन के विभिन्न जो पहलू हैं, जो आयाम हैं, उसमें असुविधाओं का सामना करना पड़ता है, जैसे जो वित्तीय लेन देन है, रोजगार के लिए जो आवेदन है, मीडिया और प्रौद्योगिकी जो समझ है, इसके साथ अधिकारों की समझ या उच्च उत्पादकता वाले क्षेत्रों में जो भागीदारी है, ऐसी समस्याएं देखने को मिलती हैं। इसके साथ जो अन्य समस्याएं हैं उनकी अगर बात करें तो सरकारी पहलों की अप्रभाविता है। इसके अलावा FLNAT परीक्षा में कम उत्तीर्ण प्रतिशतता है, कम बजट आवंटन है। जैसे अगर बात करें तो वर्ष 2023-24 में NILP के लिए जो आवंटन है वो रुपया एक सौ करोड़ था, लेकिन बाद में संशोधित बजट अनुमान में इसे घटाकर 100 करोड़ कर दिया गया। यानी बात करें तो NILP जो प्रोग्राम है इस पर जो बजट अभी एलोकेट हुआ है वो काफ़ी कम है और इसमें और बजट आवंटन की आवश्यकता है। तो ऐसे कई सारे चैलेंजेज हैं इस प्रोग्राम के सामने। तो आज हमने देख लिया कि आखिर न्यू इंडिया साक्षरता कार्यक्रम NILP है क्या और इससे जुड़े हुए जो विभिन्न पहलू थे उन पर भी हमने बात की। इसी पर एक प्रश्न की भी चर्चा कर लेते हैं। प्रश्न है, भारत में शिक्षा संविधान अनुसूची सात के तहत किस सूची का विषय है? विकल्प दिए गए हैं समवर्ती सूची, केंद्र सूची, राज्य सूची और विशेष प्रावधान वाले सूची। ये प्रश्न था। तो हमने देख लिया आज के एपिसोड में जो न्यू इंडिया साक्षरता कार्यक्रम है उसके बारे में। तो आज के एपिसोड में इतना ही। नए एपिसोड में नए कार्यक्रम के साथ फिर मिलेंगे, तो आप हमारे साथ बने रहें। इसके लिए धन्यवाद।